परम पूज महराज जी राधा वलब जैशी हरिवन्ष महराज जी प्रश्न कुछ नहीं है केवल इतना है कि जब-जब हम ब्रंदावन दोनों पती-पतनी आते हैं तो हमारे ठाकुर जी घर पर ही अकेले रह जाते हैं उनकी सेवा पुजा कैसी होती होगी माराजी माग दर्शन करें जवाब आया करें तो अगर ठाकुर जी बड़े हैं साथ नहीं ला सकते हैं वेसे सेवा पद्धती में दो प्रकार की सेवा पद्धती स्पास हर सेवक रखता है जैसे हम लोग बड़ी छवी रखते हैं तो राधा नाम सेवा भी रखते हैं कभी चलना हो तो सब नहीं ले सकते हैं तो राधा नाम सेवा ले ली जिनके हम बड़े ठाकुर बिराजमान होते हैं तो छोटे ठाकुर जरूर बिराजमान होते हैं देखना जहां बड़ी सेवा विराजमान होते हुआ छोटे ठाकुर होते हैं मालों अगर यूगल सरकार बड़े विराजमान तो एक छोटे यूगल सरकार है तो बड़े यूगल सरकार की जैसी हो वैसी हो भावना में छोटे यूगल सरकार को उन्हीं में विराजमान करके ले में घर में विराजमान है, चित्रपठ है, हम दुलार करते हैं, यहीं से बेशते रहते हैं, तो हमारे प्रिया-प्रितम की सेवा हमारी होती रहती है, हमारे प्रिया-प्रितम उनको कहे कि आओ, अभी तक तो घर में रहाओ, महल ले चलते हैं, ब्रंदावन, हमारे साथ आओ, ह प्रिया प्रीतम के लिए अच्छा रहेगा भले नहीं लिया लेकिन भावना से अच्छा रहेगा वह पहुंचा दिया भावना बनानी है ना वस्तु लेना ना लेना कोई खास बात नहीं सी कृष्ण दास जी गए हुए थे तो उन्होंने देखा गरम गरम जलेवी बन रही तो उनका हो ये सुन्दर जलेवी तो स्री नाच जी के लिए बहुत सुन्दर रहेगी वह आखमुंदी और भावना तो यहाँ जब सी बिठल नाच जी ने परदा हटाया तो देखा कि स्री जलेवी पा रहे तो कहा कि जह जह हमने तो जलेवी का भूग लगाया नहीं और यह जलेवी आप पार बोले कृष्ण दास जी गए है न बाहर तो वहां उससे वह भूग लगा तो बोले यहां तो बाहर की जलेवी का भूग लगता लिए अब बोले गरम गरम बन रही ती का तो हम पा रहे हैं वहां उन्होंने सोचा और यहां ठाकुर स्रीनाजी पा रहे हैं अर्था ठाकुर जी आपकी भावना को पाते हैं अगर आप जिसे मानलों कोई भी वस्तु देखी और आपके मन में आगी यह हमारे प्रिया प्रितम के लिए बहुत बढ़ी आउपासना ब करीद रहें लेकिन भावना में डूर हैं मेरे प्रिया जी को यह पोशाग बहुत अच्छी रहे हैं वह प्रिया जी आपकी पोशाग ले रहे हैं तो इकार करें और आपके अंदर प्रेम बढ़ता चला जाएगा समझे रहें